नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। अंतर्राष्ट्रीय खबरें किस तरह से एक देश से दूसरे देश को या यूं कहें कि पूरे परिदृश्य को जोड़ती हैं, प्रभावित करती हैं, इसकी ताजा मिसाल 2022 में सबसे बड़ी जो मिसाल है वो यूक्रेन युद्ध है। इसने किस तरह से अनगिनत देशों को प्रभावित किया, चाहे तेल डीजल की महंगी कीमतें, खाद्यान्न की कमी या बहुत कुछ। आज किस तरह से यूक्रेन युद्ध प्रभावित हो रहा है, खतरा पैदा कर रहा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। प्रबीर, जिस तरह से हमें दिखाई दे रहा है कि वहां पर जो एक परमाणु संयंत्र है उस पर चिंताएं जाहिर की जा रही हैं, जिस तरह से वह निशाने पर है, अचानक ऐसा क्या हुआ कि ये जो परमाणु संयंत्र है जिसकी तस्वीर भी लोगों को दिखाई दे रही है, वह अचानक चर्चा में क्यों आया?
देखिए, बड़ी दिलचस्प बात है क्योंकि ये रूस ने मार्च में इस पे कब्जा किया था। यूक्रेन का सबसे बड़ा न्यूक्लियर प्लांट है, 20% बिजली न्यूक्लियर यूक्रेन के ग्रिड में ये पहले सप्लाई करती थी। छः बड़े बड़े यहाँ पर उनकी रिएक्टर्स हैं, छः पावर प्लांट्स हैं, तो सब मिला के पूरा कॉम्प्लेक्स है। तो ये अभी इस वक्त दो ही प्लांट चल रहे, दो ही रिएक्टर्स चल रहे हैं, चार बंद है। फिर भी ये काफ़ी बिजली यूक्रेन के लिए पैदा कर रहा है। हालांकि ये रूस के कब्जे में है, यूक्रेन ग्रिड से जुड़ा हुआ है।
मार्च से है जी,
मार्च से मार्च से उन्होंने कब्जा कर लिया था, यूक्रेन ग्रिड से जुड़ा हुआ है Zaporizhzhia प्लांट जो है, क्योंकि यूक्रेन का एक पहला जो ग्रिड था वो डोनेस्क के कुछ इलाके रूस के ग्रिड से जुड़े हुए हैं इस वक्त, पर यूक्रेन के दूसरे इलाके, साउथ यूक्रेन हो और नॉर्मल वेस्ट यूक्रेन जो अभी भी कीव सरकार के पास है, वो सब एक एक ही ग्रिड में, यूक्रेन ग्रिड में है।
जियोपर्जिया जी।
Zaporizhzhia रूस के कब्जे में होने के बावजूद बिजली जो दे रहा था यूक्रेन ग्रिड में दे रहा था। तो सवाल जो आपने किया कि खतरा क्या है जिसके लिए इतना लोगों की चिंता है, खतरा तो इसलिए शुरू हुआ कि इस पे वहाँ पर कुछ बमबारी हुई थी और रिएक्टर्स अगर इसमें अफेक्टेड होते तो उसका परिणाम क्या हो सकता है। मैं आपको दो उदाहरण दूंगा। एक तो चेरनोबिल आपको मालूम है कि वहाँ पर यूक्रेन में ही था, वो तो सोवियत रूस में था पर वो यूक्रेन का हिस्सा था।
जी,
वहाँ पर बहुत बड़ा एक्सीडेंट होने के बाद काफ़ी जगहों पे रेडियो एक्टिविटी फैले, लोग वैसे नहीं मरे जितना बाद में अफेक्टेड हुए, कई पीढ़ियाँ अफेक्टेड हुए, तो उसका काफ़ी दायरा बड़ा था और यूरोप के बहुत सारे अंशों में उसका जो कहते हैं रेडियो एक्टिव डस्ट जो है वहाँ गिरा और उसका असर पड़ा।
कई पीढ़ियां जी, हम्म,
तो Zaporizhzhia को लेके जो चिंता इस वक्त है इसीलिए है कि वहाँ पर आसपास प्लांट के ऊपर कुछ बमबारी की खबरें हैं। किसने किया है इसको बाद में आते हैं, पर खतरा क्या है कि Zaporizhzhia प्लांट जो है वो आपके चेरनोबिल से भी बड़ा है। तो छः बड़े बड़े रिएक्टर्स हैं, बंद रहने के बाद चार जो बंद हैं उनको भी ठंडा करने की ज़रूरत पड़ती है, और जो प्लांट चल रहे हैं उस पर कोई डिस्टर्बेंस अगर होता है तो उसको भी बंद करना पड़ता है। पर बंद करने से ये ना समझिए कि कोई खतरा नहीं होगा। बंद करने के बाद भी अगर उसको ठंडा नहीं रखा जाता है तो उसका कोर मेल्ट डाउन होता है, क्योंकि हीट बिल्डअप करता है, तो कोर मेल्ट डाउन होने की संभावना रहती है। अगर कोर मेल्ट डाउन होता है तो आपका जो परिस्थिति होती है बहुत बड़ा न्यूक्लियर हादसा होने की संभावना होती है। फुकुशिमा हमने देखा है, वो कोर मेल्ट डाउन हुआ था और उसको बचाने के लिए बहुत सारे रेडियो एक्टिव पानी जो है उसको छोड़ना पड़ा समुंदर में, और क्योंकि वहाँ समुंदर था तो आपने समुंदर में छोड़ दिया, अगर नहीं हो तो क्या होगा।
समुद्र में समुद्र में छोड़ना पड़ा।
पर वो जब था कि आस तब आपकी कब्जा उस प्लांट पे था, लोग उस पर काम कर सकते थे, तो बहुत सारे आपके साधन तो उस वक्त थी, बिजली आपके पास थी। यहाँ पर अगर बिजली कट जाता है, अगर मान लीजिए बमबारी होता है, बिजली नहीं रहता है इस प्लांट में, तब क्या होगा? ग्रिड की बिजली नहीं होगा तो डीजी सेट होती है, डीजी सेट अगर नहीं होगा कितना दिन चलेगा, डीजल है नहीं है तो। और अगर युद्ध की स्थिति है तो ये कितना लोग आ पाएंगे, टेक्नीशियंस कैसे करेंगे, ये सब सवाल जो है इसमें कोर मेल्ट डाउन की संभावना होती है। तो ये ना समझे कि प्लांट बंद कर देने के बाद सब खतरा खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
शायद यही वजह है कि तमाम देश, मतलब रूस, यूरोपियन यूनियन, यहाँ तक कि संयुक्त राष्ट्र संघ, सारे लोग इसे लेकर काफी चिंतित हैं और रूस खुद ही गया सिक्योरिटी काउंसिल के पास भी इस प्लांट को लेकर।
देखिए, एक तो खतरा ये था जो न्यूक्लियर मेल्टडाउन की बात हम कर रहे हैं। दूसरा खतरा है कि स्पेंट फ्यूल रॉड जो है कूलिंग पॉन्ड्स में रहते हैं, पानी के अंदर रहते हैं, उसको ठंडा रखा जाता है। अगर उस पर बमबारी किया जाए तो पूरे जो रेडियो एक्टिविटी वहाँ से भी आसपास काफ़ी दूर तक फैल सकता है। तो दो खतरे हैं, एक न्यूक्लियर कोर मेल्टडाउन की, एक है आपकी जो कूलिंग पॉन्ड्स पर कुछ हो बमबारी की जाए तो क्या असर पड़ेगा उसका। तो इसीलिए न्यूक्लियर प्लांट में अभी तक युद्ध युद्ध के अंदर कोई उसको लाया नहीं था। रूस ने उसको कब्जा इसीलिए किया था क्योंकि एक बार ज़ेलेंस्की ने कहा था कि हम न्यूक्लियर बम भी बना सकते हैं, क्योंकि हमारे वो चुक्ति जिससे हम न्यूक्लियर हथियार घेर दिए थे, मान लिए थे तो वो अगर रूस के साथ हमारा संबंध बिगड़ता है उसको भी हम उलट सकते हैं, हम न्यूक्लियर बम बना सकते हैं। तो ये एक खतरा रूस को नज़र आया था, जिस वजह से लगता है कि उस वक्त Zaporizhzhia, चेरनोबिल दोनों पे उन्होंने कब्जा जो तुरंत किया था, सबसे पहले किया था।
तुरंत सबसे पहले मार्च मार्च में ही, हाँ, फरवरी में शुरू हुआ और मार्च में
चेरनोबिल से विड्रॉ कर गए बाद में, पर यहाँ पर उसकी कब्जा जारी है।
जी।
तो सवाल जो ये है कि इस वक्त क्यों ये चीज़ आया, ये देखने की ज़रूरत है। अभी भी जो आक्रमण शेलिंग की बात हुई है, ये तो रिसेंटली हुई है, करीब जुलाई जुलाई की एक महीना पहले, अभी एक महीना एक महीना दस दिन पहले पहली बार बमबारी की बात Zaporizhzhia में आई है। तो ये क्यों क्यों हुई है, ये सोचने की बात है।
जी अच्छा, ये बताइए कि आखिर हुआ क्यों? ये तो सबको पता है, और जिस तरह से सारे देश मिलकर इस इलाके को बचाने के लिए या परमाणु जो खतरा है उससे बचने के लिए, देश और दुनिया को बचाने के लिए गए हैं, तो ये हमला हुआ क्यों? कौन है जो बमबारी कर रहा है?
देखिए, रूस के कब्जे में है, रूस तो अपने आप को बमबारी नहीं कर रहा है। तो Ukraine और अखबारों में जो आ रहा है रूस बमबारी कर रहा है, तो ये बेवकूफ़ी वाली बात है। अब रूस के कब्जे में अगर प्लांट है, उसको क्या खुद अपने आप को बमबारी कर रहा है? तो बमबारी तो हकीकत जो है सबको मालूम है, अखबार में जो भी छापे वो इतना अकल तो लोगों का है कि वो शेलिंग जो हुई है वो हुई है Ukraine की तरफ से। सवाल है कि Ukraine इस वक्त क्यों शेलिंग कर रहा है, वजह क्या है? रूस, आपने जो कहा कि वो यूनाइटेड नेशंस पे गया था, तो उसका न सुनवाई करना और IAEA जो इस इन सब चीज़ों को गवर्न करता है, उन अंतर्राष्ट्रीय जो संस्था है, तो उनका भी कहना है हम उस प्लांट में जाना चाहते हैं, पर कीव के ज़रिए, वो Ukraine के जो इलाके हैं उसके ज़रिए जाएंगे, हम डायरेक्टली रूस के साथ नहीं जाएंगे।
जी, अंतर्राष्ट्रीय जो बॉडी है,
तो ये तो एक खेल, क्या कहते हैं, खेल है कि Zaporizhzhia को खेल में डाला जा रहा है, इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक गेम में आ रहा है ये। पर हकीकत जो है कि बमबारी Ukraine ने की है, सबको मालूम है। ये हो नहीं सकता कि किसी की मालूम ना हो, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो देखेंगे ऊपर सैटेलाइट्स है, सब तस्वीरें आती है आजकल, ठीक है ना।
जी।
ये कहते कि रूस ने वहाँ पर सेनाएं रखी है, वहाँ पर उन्होंने शहर को, दूसरे शहर को बमबारी कर रहे हैं Zaporizhzhia न्यूक्लियर प्लांट के अंदर से। रूस ने कहा है देखिए तस्वीर तो आपका सैटेलाइट पिक्चर्स है, कमर्शियल सैटेलाइट्स भी है, कभी भी आप उस तस्वीर को उठा के देख लीजिए, देखेंगे कोई शेलिंग का कोई हमारा साधन प्लांट के अंदर नहीं है। अब पूरा इलाका जब हमारे पास है, हमारी क्या बेवकूफ़ी होगी कि हम उसके अंदर से शेल करेंगे दूसरे जगहों को। तो ये तो खबर बनाई जा रही है, असलियत जो है Ukraine ने शेलिंग किया है। क्यों?
हम्म।
और शेलिंग इसलिए किया है, लगता है कि इस वक्त Ukraine जो है बिजली यूरोपियन यूनियन के बेच रहा है, करीब 100 मेगावाट जहाँ तक खबर है, 100 मेगावाट पर दिन उनको 100 मेगावाट की वो एक्सपोर्ट कर रहा है यूरोपियन यूनियन को।
Ukraine भेज रहा है, बेच रहा है।
Ukraine बेच रहा है कि वो सरप्लस है। इंडस्ट्री तो Ukraine में काफ़ी इस वक्त ख़त्म है। ये आ रहा है सप्लाई, एक बहुत बड़ा हिस्सा आ रहा है, करीब 10 प्रतिशत Ukraine का हिस्सा आ रहा है Zaporizhzhia से। तो इसीलिए अगर उस पर कमी पड़ती है तो उसकी इस वक्त बिजली बेचना यूरोपियन यूनियन कम हो में कम हो जाएगा, पैसे नहीं मिलेंगे। और इस वक्त यूरोपियन यूनियन में दाम बिजली की काफ़ी बढ़ गया है, करीब पाँच गुना छः गुना ज़्यादा हो गया। कुछ कह रहे कि जो अगले आने वाले प्राइसेस है और भी बढ़ेंगे। तो ये देखते हुए Ukraine का लगता है कि एक ब्लैकमेलिंग इंटेंशन है कि रूस को दबाव में डाले, क्योंकि रूस कह रहा था हम Zaporizhzhia को Ukraine ग्रिड से हटा के रूस के ग्रिड में लगा देंगे।
अच्छा, मतलब वहां से बिजली जो मार्च से लेकर अभी तक वहां जा रही थी वो अपने पास अब वो वापस ले लेंगे इधर।
तो अपने हाँ, अपने पास थी नहीं पहले, ठीक है ना।
हाँ
तो यू, एक Ukraine का जो हिस्सा उनका रूस से जोड़ने की बात हो रही है, वहाँ पे कुछ हिस्सा रूस के ग्रिड से जुड़ गई है। देखिए, ये ग्रिड का सवाल है, ये यहाँ पर किसका ज़मीन पे कब्जा है उसकी सवाल नहीं है, ग्रिड किसकी से है। और ये नहीं है कि हमारी ग्रिड, क्योंकि हमारा ज़मीन हमारे ग्रिड होगा, अभी भी ग्रिड जो है Ukraine ग्रिड से ये प्लांट जुड़ा हुआ था। तो रूस ये चेंज करने की बात कर रहा था। मुझे लगता है Ukraine इसीलिए दबाव डाल रहा डाल रहा है क्योंकि एक तो एक्सपोर्ट बंद हो जाएगा और उसकी बिजली भी कम हो जाएगी। तो दोनों चीज़ को देखते हुए एक, एक तरह से प्रेशर टैक्टिक्स है कि आप वो ना करें, और इसीलिए क्राइसिस पैदा करने की लगता है कोशिश हो रही है।
जी, कोशिश हो रही है।
और इतना न समझिए कि सब दुनिया के सब देश इसमें जो बड़े अच्छा भूमिका निभा रहे हैं, कह रहे शांति होनी चाहिए। अमेरिका तो इस पर ख़ास चिंता है नहीं, होगा रेडियो एक्टिविटी कुछ फैलेगी तो यूरोप में फैलेगी, उनकी क्या परा, परा उनका तो ये है कि रूस को कमज़ोर किया जाए, जितनी लड़ाई हो अच्छी बात है, जिनकी उनको अंतर्राष्ट्रीय तौर पे उनको कहा जाए कि ख़राब देश है, देखो ये सब कर रहा है, देखो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन करा दिया Zaporizhzhia में, ये सब जो कोशिशें हैं तो इस पर सबकी इंटरेस्ट है, वो कॉमन इंटरेस्ट लगता है नहीं है।
हम्म,
पर बेवकूफ़ी तो यूरोपियन यूनियन की है क्योंकि वो तो सबसे ज़्यादा इफेक्टेड होगा कुछ हुआ तो।
अगर कुछ हुआ तो सबसे ज्यादा वहां पे रेडिएशन और सब जाएगा।
तो कब कम से कम उनको इस तरह की जो गेम ज़ेलेंस्की की है, खतरे में खतरा पैदा करना, न्यूक्लियर खतरा पैदा करना Zaporizhzhia में, कम से कम उसको तो रोकने के लिए कोशिश करना चाहिए। हो सकता है अमेरिका का खास इंटरेस्ट नहीं है, बीच में अटलांटिक ओशन है, उनके लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर यूरोप में तो फ़र्क पड़ेगा।
जी हम्म,
तो ये मुझे समझ में नहीं आता, यूरोपियन यूनियन अपने इंटरेस्ट में जो पॉलिसीज़ होनी चाहिए वो भी क्यों नहीं करता। वो बाध्य करना चाहिए उनकी जनता के हित में कि इस जंग में वो कुछ बीच बचाव करने की कोशिश तो करे, ना कि एकदम एक पक्ष एक पक्ष को पकड़ के नेटो बन के वो जो है इस जंग में शामिल शिरकत करे।
जी, आपने जहां बात की कि जो खबरें आती हैं, जो परसेप्शन या अवधारणा विकसित होती है, जैसे इसको लेकर खबर थी कि रूस खुद ही कर रहा है, तमाम मीडिया में छाया हुआ है। इसी तरह से एक और खबर जो छाई हुई है जिस पे बहुत हंगामा रहा कि पुतिन के बहुत करीब समझे जाने वाले, बहुत ही करीबी सलाहकार, उनकी बेटी को निशाना बनाया गया, उनकी हत्या कर दी गई। तो इसे एज अ डिफीट दिखाया जा रहा है कि ये मामला है क्या, कैसे हम इसको देखें इसको?
पहली बात तो ये है कि जो खबर आ रही है उस पर ये Alexader Dugi, जो कि काफ़ी प्रसिद्धि है उसकी, लेख उनकी लोग पढ़ते हैं, बहुत लोगों की इसके बारे में चर्चा भी होती है, फिगर है, नहीं फिगर है Russia में, पर ये फिगर पुतिन की करीब जो है ये सिर्फ वेस्टर्न प्रेस में कहा जाता है, Russia में इसमें ये नहीं कहा जाता है।
पुतिन का ब्रेन बताया गया खबरों में,
2014 में पुतिन पुतिन की प्राइम मिनिस्टर थे तभी भी, प्रेसिडेंट थे तभी भी, तो उन्होंने दुगिन को नौकरी से निकाल दिया था, ठीक है।
उन्होंने ही निकाल दिया था।
उन्होंने मतलब उसकी चलते सरकार, रूस सरकार ने, उसके वजह से रूस की सरकार ने उसको निकाल दिया था, क्योंकि उसने यूक्रेन विरोधी जो उसकी लेख थी काफ़ी विभाजनक थी।
हम्म, उनकी वजह से, उनकी वजह से।
तो उनको कह रहा था यूक्रेनियंस को मारना चाहिए क्योंकि वो हमारे रशियन जो नस्ल वाले लोग हैं उनको वो मार रहे हैं। तो इस इस तरह के लेख के विरोध में उनकी नौकरी जो है, नौकरी से सरकार ने उनको निकाल दिया था। पुतिन के नेतृत्व में, रूस की सरकार के नेतृत्व वही कर रहे थे, तभी ये हुआ था। तो क्यों दुगिन को पुतिन की बहुत करीब बताया जा रहा है, इसका कोई अंदाज़ा हमें नहीं है, रूस में लोगों की नहीं है, ये सिर्फ जो है इंटरनेशनल प्रेस की है। इनकी इनके ऊपर सैंक्शंस भी है, ठीक है ना। उन्होंने Alexader Dugi को सैंक्शंस पे, पे भी लाया है, उसकी लड़की को भी शायद सैंक्शंस पे लाया है, देखना पड़ेगा।
हम्म।
तो ये जो तस्वीर है Alexader Dugi को इस तरह से बनाया गया है, पुतिन की ब्रेन एक इंसान और एक इंसान का ब्रेन तो खैर छोड़िए उस बात की, पर देख देख इसके वजह वजह क्या है कि Alexader Dugi की लड़की को निश, के निशाना में लाया गया था Alexader Dugi को, क्योंकि वो एक ही गाड़ी में जाने वाले थे, अभी तक पता नहीं चल रहा है।
<laughs> हम्म।
उसकी लड़की जो है उसने लेख शोध भी कर रही है इस वक्त बेलिंग कैट को लेके, ठीक है ना, जो कि यूके की स्पाई एजेंसी से परिचा परिचालित होती है। वो लोग कहते हैं कि उसका काफ़ी चर्चा हुआ है और काफ़ी खबरें भी निकली है, कुछ डॉक्यूमेंट्स भी निकली है कि यू यूके का जो स्पाई एजेंसीज है उसको वो पैसा देते हैं, वो चलाते हैं। तो उस पर कुछ शोध वो कर रही थी कि वो निशानी थी, निशाने में थी या Alexader Dugi निशाने में था, गलती से ये मारा मारी गई है, ये अभी पता नहीं चल रहा है।
इसके बारे में हम्म।
Russia का कहना है Ukraine का इस पे सरासर हाथ है, जिन्होंने मारा है उन्होंने उसको छानबीन करके वो कहा है कि वो एज़ोव बटालियन के साथ उसकी संबंध है था, था और वो जो है मार के वो चली गई है, भाग गई है एस्टोनिया में। अब क्या सत्य है क्या सच सत्य नहीं है इस असैसिनेशन में, ये तो बाद में ही पता चलेगा, कभी पता भी चलेगा नहीं, वो भी नहीं।
चल पाया तो जी।
बट सवाल है कि जिस तरह से ये पेश किया जा रहा है, ये है कि पुतिन का अगर कोई करीब है तो उसका मानना जायज़ है। ये अगर मान लेते हैं तो इसका मतलब है कि टेररिज्म पे आप आए हैं। जैसे अमेरिका पहले जनरल सोलेमानी को मारा था, इराक में मारा था, इराक के जो एक जनरल था वो उसको मिलने गया था, उसको भी मारा था।
हम्म हम्म जी। युद्ध अपराध को एक तरह से मुहर लगाना है ये।
और अब देखेंगे कि ये जो इनकी ड्रोन्स के द्वारा द्वारा जो किसी पर वो हमला करके उसको जान से ख़त्म कर सकती, ये जो चीज़ें हैं ये इंटरनेशनल लॉ की बाहर है। तो उसको एक मुझे लगता है पुतिन का ब्रेन वगैरह कह के, पुतिन के बहुत करीब था कह के एक तरह से उसका जस्टिफिकेशन किया जा रहा है और बताया जा रहा है देखो कितनी ताकत है Ukraine के, मॉस्को के अंदर भी पुतिन के करीब के लोगों को जाके मार रहे हैं, तो एक
जस्टिफिकेशन। जी। जी, और युद्ध में अवधारणा का खेल की परसेप्शन आप बिल्डअप कर रहे हैं।
बिल्डअप कर रहे हैं।
जी।
तो ये मेरे हिसाब से तो बहुत ही घृणित काम किया है इस तरह का असैसिनेशन, जिससे कोई जो जंग से कोई मतलब नहीं था। और वो रिसर्च करने वाली लड़की यंग लड़की है, तो उस तरह से मानना कि कोई ये तो जस्टिफिकेशन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे नहीं हो सकता है।
जी।
पर अगर वेस्टर्न मीडिया देखेंगे इस पहलू पहलू पे फोकस नहीं है, पुतिन के कितना करीब करीब उसके बाप थे इस पर जो है फोकस है।
जी, निश्चित तौर पर वो शर्म की बात है और अफसोस की बात है।
कोई भी, क्योंकि हम भी पत्रकार हैं आज के तारीख पे, तो ये पत्रकारिता हमारी हो नहीं सकती।
जी। जी, शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है कि जो खबरें कम से कम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे और जो कॉन्फ्लिक्ट से रिलेटेड, युद्ध से रिलेटेड खबरें हैं, वह जब आती हैं हमारे सामने, प्रचारित प्रसारित होती हैं, उन खबरों की ठीक ढंग से पड़ताल करनी, क्योंकि वे खबरें कहाँ से आ रही हैं, उनका मकसद क्या है, वे क्या सच दिखा रही हैं और क्या सच छुपा रही हैं, यह बहुत मुश्किल से सामने आ पा रहा है। और इसीलिए आप सबसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की, ताकि दुनिया की खबरों पर हमारी पैनी और सच्ची नजर बनी रहे। शुक्रिया।